ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचाईता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है आज बरसों बाद एक ऐसा नक्षत्र आ रहा है जो कि आपकी कोई भी मनुकामना पूर्ण कर सकता है एक ऐसा नक्षत्र जिसमें कि मा भगवती को आप रिजा सकते हैं एक ऐसा नक्षत्र जिसमें कि आपकी किसी भी तरह की कामना की पूर्ण के लिए आप एक सटी कुपाई कर सकते हैं बहुत ही गोपनी हैं बहुत ही छिपा हुआ तंत्र है जो कि विरले ही किसी को पता होगा लेकिन जिस किसी को ये पता है वो रातो रात अपनी इच्छाओं की पूर्टी कर सकता है और ये नक्षतर ऐसा है जो कि जो भी साधक इसमें साधना करता है उसकी जितने भी मनोकामनाई होती हैं जितने भी व्याधियां होती हैं सब दूर होती हैं और साधक की जितने भी परेशाने हैं उनको दूर करके उनकी मनुकामनाओं को पूर्ण करने में ये तंत्र सहायग है ये कैसा मंत्र है जो कि आपको खिलाएगा भी आपको पिलाएगा भी आपकी रक्षा भी करेगा और इस भौतिक जगत में, जो भी आप कामना करते हैं, जिसके भी आप कामना करते हैं, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो नौकरी हो, चाहे वो छोकरी हो, कुछ भी हो, ये सब आपको मिलेगा, इस चमतकारी मंत्र से, ये मंत्र जो है, ये स्री शुक्त से लिया गया है, और इसका काक्रिचित्ध होकर पुष्य नक्षत्र में दस माला या ग्यारा माला जप लिया जाए तो जो भी सादक है मां भगवती की उस पर कृपाद रिष्टी हो जाती है। इस मंत्र को यदि प्राता काल जपा जाए इसका स्मर्ण किया जाए इसको सुना जाए तो भी सादक पर विशेश कृपा हो जाती है मां भगवती की। और महा माया के जिस पर कृपा हो गई वो इस भवसागर से तर जाता है। ये कुछ ऐसा ही है जैसे की एक मां अपने बेटे को संभालना शुरू करते। लेकिन उन शक्तियों से जुड़ने के लिए उन शक्तियों को पाने के लिए आपको ये छोटा सा जो है उपाय करना होगा। इसके बाद जो है बस आपकी वहवाई हो जाएगी। चारों तरफ जहां आप जाएंगे जिस भी काम में अपने हाथ डाल दिया वहाँ पर आपको सफलताई मिलेगी। मेरे पास काफी लोग आते हैं जो कि competitive exams देने जा रहे होते हैं उसकी तैयारी कर रहे हैं लेकिन मन में एक शंका रहती हैं हो पाएगा नहीं हो पाएगा। कई सरकारी नौकरी के पीछे भाग रहे होते हैं वो भी यही पूछते हैं कि गुरुजी कोई ऐसा तंत्र कुछ ऐसा दीजे जिससे कि एक बार में ही सफलता हाथ लग जाएगी। तो आज ये गुप्त नक्षत्र आ गया है जिसमें कि इस साधना को आप कर सकते हैं और बहुत ही सरल है कोई आपको जंगलों में नहीं जाना कहीं भी नहीं जाना बस अपने ही घर में बैठिये और मैं आपको समय बताऊँगा उस समय के अंतराल में आपको इस मंत्र का गु उतना कीजिये और यकीन मानिए इस समय में किया गया छोटे से छोटा अनुष्ठान हजारों यग्यों के बराबर होता है और जब मा भगवती को आप राता काल स्वरण करते हैं तो उनकी अनुपम कृपा जो है वो आप पर बरसने शुरू हो जाती है बहुती गोपनी है जो कि आपको लाखो रुपे खर्च करने के बाद भी कोई नहीं बताएगा लेकिन अभी जो मैं आपको बताने जा रहा हूं इसकी गांठ मार लीजिये और आपके जीवन में जितने भी कश्ट हैं सब का निवारण हो जाएगा अभी आपको आपकी स्क्रीन पर एक मंत्र दिखेगा इस मंत्र को आज सही रटना शुरू कर दीजिए ताकि आपको उस नक्षत्र में मंत्र याद रहें मंत्र है इस मंत्र का आपने जाप करना है ग्यारा माला लगा लीजिए एक हजार अस्ती कर लीजिए या फिर ग्यारा ग्यारा कर लीजिए तो इससे जो ये मंत्र है ये चैतन्य हो जाता है और सबसे अच्छी बात यह है कि इस नक्षत्र में यदि आप एक माला भी कर देते हैं तो भी इसके असर आपको दिखने शुरू हो जाएगा बस आपको चाहिए ये कि जो समय में बता रहा हूँ उस समय के भीतर भीतर आपको ये करना है यदि वो समय निकल गया और उसके बाद यदि आप मंत्र करते हैं तो ये उतना कारगर नहीं होगा असर तो फिर भी दिखाएगा क्योंकि नित्य प्रति दिन एक ही समय पर किया गया कोई भी कारगर आपको सफलता अवश्य देगा लेकिन जो ये नक्षत्र है इसमें किया गया कारगर आपको एक ऐसी उर्जा देगा एक ऐसा चमतकारिक मैं कहा नहीं सकता है मतलब बताना मुश्किल है कि मैं अभी आपको जितना भी बताऊंगा वो छोटा है इसके सामने एक बार करके देखेगा तो समय मैं आपको बता देता हूँ इस समय पर आपको इस मंत्र का गुम्फन करना है तो जो समय है वो शुरू होता है पांच बजे और तारीख रहेगी स साथ जो सुबह का समय है चार बज के 48 मिनट पर ये शुरू हो जाएगा और इसके बाद 6 बज कर 3 मिनट पर ये 8 जुलाई को खतम होगा तो इस अंतराल में जितना अधिक आप जाब कर सकें जितना अधिक आप जाब करेंगे समझिए आपकी जो जो भी आपकी मनोकामना थी जो भी आप चाह रहे थे और वो पूरा नहीं हो रहा था वो फलित होना तारंब हो जाएगा अब आपको करना कैसे है कि सबसे पहले तो पूर्व मुखी हो जाईए इस नक्षत्र के आने से पहले पहले आपको स्वच्छ हो जाना है नित्यक्रम से निवरत्त होकर उसके बाद एक आसन बिचाईए लाल रंग का और उसके उपर बैठ जाएं पूर्व मुखी होकर इसके बाद इस मंतर का गूमफन प्रारंब करें याद रहे कि आपके आसपास कोई भी न हो जब इस मंतर का आप गूमफन करें तो दूर दूर तक कोई भी न हो बस आप एकांत स्थान में बैठे हो आपके घर का ये कोई ऐसा कमरा हो जहां पर कि आपको कोई भी डिस्टर्ब करने वाले में हो इस समय पर और उसके बाद शुरू कीजेगा इस मंतर का गूमफन तो मा भगवती के ऐसे विशेश क्रपा पर हो जाएगी कि आपको धनकी कभी कमी नहीं रहेगी दूसरों को आप आकरशित करेंगे और यश्केर्ती, वैभभ ये सब आपके पीछे-पीछे दोड़ेगा लेकिन ये होगा तभी जब आप इस क्रिया को ठीक से कर पाए इस क्रिया को साथ तारीक संडे को जो भी आने वाला संडे है इस दिन आपको करना है और समय मैंने आपको बता दिया है उस समय पर कीजएगा और इसके जो लाब है वो मुझे बताईगा कि इस मंतर ने आपके कितने बिगड़ हुए कारे जो हैं सिद्ध कर दिया है क्योंकि ये जिस जिस ने आज तक इस पुशन अक्षत्र में इसका गुम्फन किया है वो कभी खाली नहीं गया एक बार इस क्रिया को कर दिया जाए तो माभगवती की विशेश कृपा सादक पर हो जाती है कि कहीं पर कोई त्रूटी हुई हो कुछ समझ ना आ रहा हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं 999-284-1625 पर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं info at rate mohinivitya.com पर धन्यवाद हुआना था रहा है प्रत में